नमस्कार आप देख रहे हैं अपने क्षेत्र का लोगपरी चैनल अरुनुदै समाचार अंशिन्स थगित अब अवाम तै करेगा काम कमांडर इंचीफ गींदालाल दीक्षित स्मरन अभियान जनिता को समर्पित बाह पंडित गींदालाल दीक्षित ने देश को आजाद करान के लिए जो सपना देखा और जिस तरह से दूसरे बड़ी क्रांतिकारियों के साथ मिलकर अंग्रेजों के लिए मुसीबत बने वह मिसाल है अपने अतुलनिय योगदान के बाद भी गींदालाल दीक्षित को वो सम्मान नहीं मिला जिसके वहबदार थे क्रांतिकारियों प सदस वरिष्ट पत्रकार राजी हसक सेना के अनुरोद पर स्थागित कर दिया गया अब जनता इस आंदूलन की आगे की दिशा तै करेगी मई गाव में पंडित गींदालाल दीक्षित के जमिस्थान है यहां तीन दिन से अंशन कर रहे आजादी आंदूलन के महानायक कमां दिवीर माता दीन निशाद के वंशच हरी देवी और राजकुमारी देवी ने देर शाम जूस पिलाकर अंशन तोडवाया इस अवसर पर गेंदालाल दीक्षित के बलीदान शताब्दी वर्ष को सो बरस पूरे होने पर उनके गौरव शाली विरासत को याद करते हुए च इंदालाल जी के जन्म स्थान पर क्रांतिवीर के नाम पर वाचनाले और पुस्तकाले शीक्र बनवाएंगे। अनिल शर्मानी कहा कि आजादियोत दागेंदालाल दीक्षित की विरासत को स्कूल कॉलेजों में ले जाएंगे और मईगां को परिठन मान्चित्र से प्रयास करेंगे। अनिल यादव, रुमाल सिंग कुश्वाह, अशोक वर्मा, नितिंग वर्मा निशाद, प्रयाग सिह राजपूत, आनन दीक्षित, विजेंड दीक्षित, नरेंड कुमार, चंद किशोर दीक्षितादी परिवार्जन के अलावा सैगडों लोगों ने दिन भरा करा जादे गेड़ दालाव देक्षित को नमन किया, बास है बबलू यादव की रिप्र